हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप लोग। फाइनली यहाँ पर मैं class 10th वालों के लिए वीडियो लेके आ चुका हूँ। class 10th वालों के लिए हिंदी परीक्षा अध्ययन की हम तैयारी करने वाले हैं बच्चों। हिंदी की तैयारी हम करने वाले हैं अच्छे से। देखो बच्चों, हमारा पूरा टारगेट बोर्ड एग्जाम रहता है, लेकिन हम एग्जाम वाइज भी तैयारी करवाते हैं। अभी जो आपकी त्रैमासिक आने वाली तो उस हिसाब से हम तैयारी यहाँ पर करवाने वाले बच्चों, ठीक है। हिंदी हम बहुत जल्द फिनिश कर देंगे। सबसे पहले हिंदी हम फिनिश करेंगे बच्चों, ठीक है। तो पहला जो हमारा यूनिट होगा बच्चों, हिंदी पद्य साहित्य का इतिहास एवं काल विभाजन, इसको आज हम फिनिश करने वाले बच्चों, ठीक है। तो जिन बच्चों के पास अगर परीक्षा अध्ययन है वो निकाल लीजिए, उसमें आप टिक लगा लीजिए। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे मैं टिक लगवाने वाला हूँ, ठीक है। जो जो बताऊंगा रट लेना, 100% क्वेश्चन आपके बैठने वाले एग्जाम में, ठीक है बच्चे। जो बच्चे बिल्कुल ही नए आए हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज़रूर जुड़ना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि class 10th की अच्छे से हम तैयारी करवाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हिंदी पद्य साहित्य के इतिहास में से आपके क्वेश्चन बनते हैं बच्चों, बोर्ड एग्जाम में भी बनते हैं आपके, बाकी एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना बच्चों, काल विभाजन अच्छे से पढ़ना है। कैसे, जैसे मैं आपको पूछ लूँ कि आदिकाल का समय सीमा क्या है, तो आपको याद होना चाहिए नौ सौ तिरानवे ईस्वी से सन तेरह सौ अठारह ईस्वी तक, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में पूछे जाएंगे। आपको पूछा जाएगा भक्ति काल का समय सीमा क्या है, इस तरीके से पूछा जाएगा, ठीक है। तो काल विभाजन अच्छे से आपको कंठस्थ कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट आएगा आपका, रीति काल को श्रृंगार काल नाम क्यों दिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वाले क्वेश्चन को अच्छे से आपको पढ़ लेना है। तो रीतिकालीन काव्य में श्रृंगार रस का अधिक वर्णन हुआ, इसलिए कुछ लोग इस काल को श्रृंगार काल कहते हैं। दो नंबर में अगर पूछा जाएगा तो आपको दो लाइनें लिख देनी है बस, ठीक है। नेक्स्ट जो आएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रीतिकाल की दो प्रमुख विशेषताएं, ठीक है। जितने भी काल दे रखे बच्चों उनकी विशेषताएं तो कम से कम आपको याद होनी चाहिए इस वाली यूनिट से। तो रीतिकाल की दो प्रमुख विशेषता आपको पढ़ लेना है, ठीक है। इस पर भी आप निशान लगा लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। देखो रीतिकाल की विशेषता आपने पढ़ ली, तो रीतिकाल के दो कवियों उनकी रचना भी आपको पढ़ लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। केशवदास, पद्माकर, बिहारी घनानंद, इन चारों कवि की रचना यहाँ पर दे रखी है। नेक्स्ट क्या अपने पास इंपॉर्टेंट, अपने पास जो इंपॉर्टेंट होगा क्वेश्चन नंबर नौ, प्रगतिवाद की दो प्रमुख विशेषताएं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी भी दो विशेषता आपको पढ़ लेनी है। और प्रगतिवादी कवि के नाम, दो कवि और उनकी रचना भी आपको पढ़नी है, ठीक है। ये वाली जितने भी कवि आप पढ़ोगे उनकी रचना तो आपको याद होनी चाहिए एक एक कम से कम, ठीक है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा, चार प्रयोगवादी कवियों और उनकी एक रचना, यानी कि उन प्रयोगवाद के कवि और उनकी रचना आपको याद होनी चाहिए, कम से कम दो तो होनी चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट, नई कविता की प्रमुख विशेषता आपको याद होनी चाहिए, तो दो विशेषता आपको याद होनी चाहिए क्योंकि दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो नई कविता के कवि और उनकी रचनाएं भी आपको पढ़ लेना है, ठीक है। ये हमारे जो हिंदी पद्य साहित्य का इतिहास है बच्चों, इसमें से आपको यही क्वेश्चन आपको करने हैं, इसी में से आपके क्वेश्चन फंस जाएंगे बच्चों, मैं 100% बोल रहा हूँ, ठीक है। एक क्वेश्चन और अपना छूट गया था, प्रयोगवाद काव्य की विशेषता, इसको भी करना है आपको, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसकी दो विशेषता भी आपको अच्छे से पढ़ लेनी, ठीक है, कम से कम दो याद होनी चाहिए, ठीक है। बाकी आप चार करो तो और अच्छी बात है, बाकी दो तो आपकी होनी ही चाहिए बच्चों, ठीक है। आप कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव भी देख लेते हैं इसकी, ठीक है। अब देखो ऑब्जेक्टिव में आएगा रीतिकाल की समय सीमा मानी गई है। मैंने क्या बोला था, समय सीमा अच्छे से पढ़ लेना है, तो रीतिकाल की समय सीमा का सही आंसर क्या हो जाएगा, ये वाला, सन सोलह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तैंतालीस तक, ठीक है। रीतिकाल की आप यहाँ पर देख सकते हो, ये रहा आपका, ठीक है, ये रीतिकाल की समय सीमा, ठीक है, इस प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या अपने पास ऑब्जेक्टिव है, रीतिकाल के काव्य का मुख्य विषय है श्रृंगार वर्णन। बिहारी किस काव्यधारा के कवि है, तो रीति सिद्ध काव्यधारा। रीतिकाल के कवि थे भूषण। प्रगतिवादी के कवि माने जाते हैं रामधारी सिंह दिनकर। प्रयोगवाद कवियों का विशेष ध्यान रहा है प्रयोगशीलता पर। प्रयोगवाद के जनक कौन है, अज्ञेय, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रगतिवादी काव्य का मूल स्वर क्या है, शोषण के प्रति विद्रोह, बहुत इंपॉर्टेंट। नई कविता के कवि कौन से हैं, तो गिरजा कुमारी माथुर। प्रयोगवाद के कवि है भवानी प्रसाद मिश्र, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट आप रिक्त स्थान भी देख लीजिए, ठीक है। मैं सारा पढ़ा रहा हूँ, एक भी नहीं छुड़ा रहा हूँ, ठीक है। अभी शुरुआत है तो हमको कम से कम एक बार तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। प्रगतिवादी कवियों ने शोषण के प्रति आक्रोश व्यक्त किया, किसके प्रति, शोषण के प्रति। प्रगतिवादी के कवि है नागार्जुन। प्रयोगवाद के जनक अज्ञेय माने जाते हैं। प्रयोगवाद हिंदी कविता के प्रवर्तक अज्ञेय हैं। जगदीश गुप्त नई कविता के कवि माने जाते हैं। रीतिकाल की रचनाओं का प्रधान विषय श्रृंगार वर्णन है। बिहारी रीतिकाल के प्रमुख कवियों में से एक। आधुनिक काल का प्रारंभिक सन क्या है, अठारह सौ तैंतालीस से माना गया, ठीक है। ये आप सत्य असत्य आप छोड़ दीजिए, सीधा आ जाइए सही जोड़ी में, बहुत इंपॉर्टेंट है। भवानी प्रसाद मिश्र कवि है, किसके, प्रयोगवाद के। प्रगतिवाद के प्रतिनिधि कवि कौन है, नागार्जुन। धर्मवीर भारती प्रयोगवाद। गिरजा कुमारी माथुर नई कविता के कवि। और आगे क्या है आपका, प्रयोगवाद, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। एक शब्द एक वाक्य में उत्तर बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। रीतिकाल काव्य का प्रधान विषय कौन सा है, श्रृंगार वर्णन। केदारनाथ अग्रवाल किस काव्यधारा के कवि है, प्रगतिवाद वादी, प्रगतिवादी।
मुक्तिबोध की कविताओं किस काव्य धारा में लिखी है? प्रयोगवादी। नई कविता का प्रारंभिक सन, बहुत इंपॉर्टेंट, सन 1950 में, और प्रयोगवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आगे, ठीक है। ये हमारा हिंदी साहित्य कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्षितिज भाग टू पढ़ेंगे, यानी कि काव्य खंड पर आधारित सारे क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे और गद्यांश पद्यांश में इंपॉर्टेंट आपको बताऊंगा और किस प्रकार से आपको पद्यांश हल करना है वो सारी ट्रिकें मैं आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, अभी के लिए इतना ही। Thank you बच्चों।